हाई दोस्तों मैं हूँ आपके साथ अन्वी सूद आपका स्वागत हैं हमारे चानल में जहां देश में इन दिनों अयोध्या फैसले काम लोगों से लेकर बॉलिवुड सेलिप सरक खुल कर स्वागत कर रहे हैं तो वहीं बीते दिनों भारत और पाकिस्तान के लोग एक साथ जशन मनाते हुए नज़र आये दरऊसल ये जशन पाकिस्तान के अतिहासिक करतारपुर को लेकर थी जैसे कि आप जानते हैं कि बीते दिनों करतारपुर कोरीडोर का इनुगरेशन इवेंट था जहां भारत के पुर्फ प्रधानमंत्री मनमोहन सेंग, पुर्फ ट्रिकेटर नवजोट सिंग सिद्धू और अभिनेता से नेता बने सनी ड्यॉल भी मौजूद रहे इस दोरान भारत और पाकिस्तान के लोगों को इस खास मौके पर एक साज़शन मनाते हुए देखा गया उस इवेंट में सनी ड्यॉल ने पाक पीएम इमरान खान से भी मुलाकात की वहीं पाकिस्तान से लोटने के बाद चलिए बताते हैं आपको खुद सनी ड्यॉल का पाक के लिए क्या कहना है एक इंटर्व्यू के दुरान सनी ड्यॉल ने बताया ये एक महान अफसर था, मुझे बहुत प्यार मिला, ये सिर्फ शुरुवात है मुझे उमीद है कि चीजे समान रहेंगी और हम सभी प्यार से रहेंगे, ये शांती की शुरुवात है बता दें कि पाकिस्तान की तारिफ करते हुए उनका ये विडियो काफी वाइरल हो रहा है वहीं करतारपुर्फ के इन्युग्रेशन इवेंट में जाने और पियम इम्दान खान का भाशन सुनने के लिए पाकिस्तान आने पर सनी द्यॉल को लेकर लगातार मीम्स बन रहे है या यूँ कहें कि जब से उन्होंने इन्युग्रेशन सेरिमनी में भाग लेने के लिए सीमा पार की है तब इसे ट्वीटर पर सनी का मजाग उड़ रहा है उनकी पाकिस्तान यात्रा पर टिपनी करने के लिए लोग ट्वीटर पर आ गए है और उनके इस सफर की तुनला उनकी कुछ धेश भक्ती फिल्मों से कर रहे हैं एक यूजर ने मीम बनाते हुए लिखा वही एक अगले यूजर ने कहा सनी द्यॉल सोच रहे हैं कि अब हैंट पर्म का टेक्स भी देना होगा शिट तो आपने देखी लिया कि कैसे भारत की सीमा पार करने पर लोग सनी द्यॉल का मजाग बना रहे हैं बताते चलें कि पाकिस्तान ने चार किलो मीटर लंबे करतारपुर कोरीजोर का उठाक्न किया जहां दुनिया का सबसे बड़ा गुरुद्वारा है इसके बाद हजारो सिख भारत ये तीर्थ यात्रा कुरुद्वारा दर्बार साहिब में दर्शन करने के लिए पाकिस्तान जा सकेंगे कि अच्पार कि अच्पार का उठाओ। झाल झाल